नमस्कार मित्रों, चलिए आज हम आपको जो प्रत्यय वाला टॉपिक था उसका सेकंड पार्ट हम लेके आए हैं। इससे पहले हमने बारहवीं क्लास के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए चार प्रत्यय हम बता चुके हैं। वैसे हमारे पास समय कम है और आपके पास भी समय कम है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं डायरेक्ट। आपके चार प्रत्यय और बच रहे हैं। इस सेकंड वीडियो के इस पार्ट में हम पूरे कंप्लीट आपके प्रत्यय को कर, करवा देंगे। तो चलिए सबसे पहले हम प्रत्यय देख रहे हैं। यहाँ पर आपके चार प्रत्यय के बाद में पांचवा जो प्रत्यय है वो हम पढ़ेंगे इक्ता प्रत्यय। देखिए ये प्रत्यय है हमारा इक्ता प्रत्यय। ये आप पाँच नंबर के हिसाब से यानी पाँच नंबर डाल सकते हैं इस पर, क्योंकि चार हम पहले वीडियो में पढ़ चुके हैं। देखो हमारा इक्ता प्रत्यय है, इसमें मैं आपको तरीका बताऊंगा कि किस तरह से आप पहचान सकोगे और किस तरह से आप किसी भी धातु में इस प्रत्यय को लगा करके नए शब्द बना सकोगे। ठीक है, चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो इसमें जो विशेष बातें हैं उनको हम समझते हैं। सबसे पहली चीज आपको इसमें ध्यान रखनी है कि इस प्रत्यय के अंदर तय शेष रहता है, यानी कि कै इसमें से हट जाता है। ये वाला जो कै दिख रहा है ना हलंत, ये कै हट जाएगा तो इसके अंदर से आपका बचेगा तय। एक तो ये बात ध्यान रखनी है। दूसरी बात है, ये जो प्रत्यय है ये भूतकाल के अर्थ में प्रयुक्त होता है। किस अर्थ में? भूतकाल के अर्थ में होता है। ठीक है, यानी इसका जो प्रयोग होगा किस अर्थ में होगा? भूतकाल के अर्थ में होता है। ठीक है, इसके अलावा तीसरी बात ध्यान रखनी है, इससे बनने वाले रूप जो हैं वो तीनों लिंगों में चलते हैं। किसमें? तीनों लिंगों में चलते हैं। इससे बनने वाले जो रूप होंगे वो तीनों ही लिंगों में चलेंगे, यानी पुल्लिंग में भी चलेगा, स्त्रीलिंग में भी चलेगा और नपुंसक लिंग में भी चलेगा। यदि हम पुल्लिंग की बात करें कि भाई पुल्लिंग के अंदर कैसे चलेगा, तो पुल्लिंग में चलेगा राम की तरह, ठीक है, और स्त्रीलिंग में चलेगा रमा की तरह, ठीक है, और नपुंसक लिंग में चलेगा फल की तरह। ये हमारे तीन शब्द हैं। राम की तरह चलाना होगा पुल्लिंग में, और रमा की तरह चलाना होगा स्त्रीलिंग में, और फल की तरह चलाना होगा नपुंसक लिंग में। तो ये तो हो गई हमारी त प्रत्यय से संबंधित छोटी छोटी बातें। ठीक है, अब हम चलते हैं आगे। अब इसमें क्या होता है, आपको हम पहले ही बता चुके हैं कि जब प्रत्यय आप जोड़ते हैं किसी भी धातु में तो फिर कुछ हमें परिवर्तन करने होते हैं छोटे मोटे। ठीक है, आपको हमने कहा कि लगभग 80% धातुओं में आप जैसे तबियत हमने आपको बताया था, ठीक है, उसमें हमने कहा कि आपको मूल धातु के अंदर ई जुड़ा हुआ दिखेगा, इस तरह से ई जुड़ा हुआ दिखेगा मूल धातु में। जैसे मान लो कि पट धातु है, इस पट धातु के अंदर ई जुड़ेगा तो बनेगा पठी, इस तरह से। ठीक है, पठितव्यः, पठित्वा, इस तरह से आपको मूल धातु में ई जुड़ा हुआ दिखाई देगा। और कुछ धातु ऐसी हैं जहां पर नहीं लगा होगा तो वो धातु कम है, इसलिए उनको मैं आपको अलग से बता दूंगा। ठीक है, और बाकी जो धातु इस तरह से बनती हैं वो आपको लगातार समझ लेनी है। मैं केवल यहाँ तरीका आपको बता रहा हूँ और मैं यहाँ पे आपको मोस्ट जो आपके उदाहरण होंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा, उनको आप ध्यान रख लेना, उनका अभ्यास कर लेना, आप अच्छे से कर सकोगे। ठीक है, तो ऐसे आप समझ लेना है आपको। चलिए अब मैं आपको डायरेक्ट यहाँ पर उदाहरण बता रहा हूँ इक्तः प्रत्यय के उदाहरण कैसे बनते हैं और किस तरह से आप पहचान करोगे। तो सबसे पहले पहचान ही बता देता हूँ मैं। देखिए इक्तः प्रत्यय की पहचान कैसे करनी है। इक्तः प्रत्यय की पहचान कैसे करोगे, जैसे किसी भी शब्द धातु में लगा हुआ है तो उसकी पहचान हम कैसे करेंगे, उसका मैं तरीका बता रहा हूँ। एक ट्रिक मान लो उसकी आप, शॉर्ट ट्रिक। देखो इसमें आपको मिलेगा तय है, यदि तय मिला तो समझ लेना आपका पुल्लिंग का रूप है इक्ता प्रत्यय वाला, और या मिलेगा ता या मिलेगा तम, ठीक है। तय है, ता, तम, यदि ऐसा मिल रहा है तो समझ जाना आप इक्तः प्रत्यय का ये उदाहरण है। किसका? इक्तः प्रत्यय का उदाहरण है। कैसे? जैसे मान लो हमारे सामने एक क्री धातु है। कौन सी धातु है? क्री। क्री का मतलब होता है करना। अब क्री में आप ये जोड़ दो तीनों, जैसे आप क्री में जोड़ोगे तो बन जाएगा क्री तय है, क्री ता, क्री तम। अब ये जो तीन हमने लिखे हैं, कृत है, कृता, कृतम, ये आपके किसके रूप में? इक्ता प्रत्यय के रूप हो गए, क्योंकि इक्ता प्रत्यय का शेष बचता है तय, और तय आपका जब पुल्लिंग में लिखोगे तो तय है लिखोगे, और स्त्रीलिंग में ता, नपुंसक में कृतम यानी कि तम जुड़ता है। तो इस तरह से आप देखोगे ये पहचान हो गई, हमारी ट्रिक हो गई कि यदि किसी धातु के लास्ट में जो आपका चिन्ह होगा वो होगा तय है, ता और तम, ऐसा यदि दिख रहा है तो समझ लेना आप इक्तः प्रत्यय है, यानी कि त प्रत्यय का उदाहरण है। आपसे पूछा जाए एग्जाम में कि त प्रत्यय के तीन उदाहरण लिखो, तो किसी भी मूल धातु में आप ते, ता, तम जोड़ दो, उदाहरण आपके बन के तैयार हो जाएंगे, कोई आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है। अब देखिए मैं उदाहरण बता रहा हूं आपको, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा उदाहरण से। देखिए उदाहरण से आपको समझना है। सबसे पहला उदाहरण मैं बता रहा हूं अर्च। देखो अर्च यानी होता है पूजा करना। क्या होता है? पूजा करना। अर्च धातु है हमारे सामने, अर्च, और इसमें जोड़ेंगे इक्ता प्रत्यय, ठीक है। हमने कहा कि आपको 80% धातु में ई जोड़ना होगा, तो इसमें हमने ई जोड़ा और बना लिया अर्ची। क्या बनेगा बताओ? अर्ची, और जोड़ दिया तय है, बन गया अर्ची तय है। अब ये पुल्लिंग का रूप है बच्चों, किसका रूप है? पुल्लिंग का। अब इसमें आपको क्या करना है? स्त्रीलिंग का रूप बना लेना है, नपुंसक लिंग का रूप बना लेना है। आपको करना क्या है? अर्ची तय है में अर्ची ता लिखना है, अर्ची तम लिखना है, ठीक है। ऐसे ही हम और भी धातु के रूप बना सकते हैं। जैसे मान लो हमारे सामने है कथ धातु, कथ यानी कहना, ठीक है। अब कथ धातु से आपको बनाना है कथी तय है, इस तरह से बन जाएगा कथी तय है। क्लियर है सबके? ऐसे हमारे सामने एक धातु है क्री, क्री यानी करना होता है, इसमें लगा एकता प्रत्यय तो हमने आपको बताया ही था, क्री और तय यों की तो ही जोड़ देना है, क्री तय है यानी किया।
इसके बाद में आपकी धातु है कृष और त। देखो कृष धातु है कृष, और इसमें हम जोड़ेंगे त प्रत्यय, ठीक है। अब यहां पर कुछ परिवर्तन करने पड़ेंगे, जहां पर संधि का नियम लगेगा वहां पर आपको संधि का नियम भी लगाना होगा, इस बात का ध्यान रखना है। अब देखो यहां पर इधर धातु है कृष और इधर है आपका तय, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या होगा, संधि का नियम लग रहा है, कोई ना कोई संधि का नियम काम कर रहा है। अब आपको यदि संधि का नियम पता है, संधि आपको आती है, तो आप फटाफट यहां पर आप पता कर लोगे कि कौन सी संधि का नियम लगेगा। तो यहां पर लगेगा इष्टत्व संधि का नियम बच्चों। किसका? इष्टत्व संधि का नियम। इष्टुना इष्टु सूत्र है आपका व्यंजन संधि के अंदर, हमने आपको पढ़ाया था सेकंड नंबर पे। तो यहां पर बनेगा देखो कृष और तय की जगह ट हो जाएगा, इस तरह से कृष्ट है, इस तरह से बन जाएगा कृष्ट है, कृष्टा, कृष्टम, इस तरह से बनेगा आपका। कृष यानी खींचना होता है, इस तरह, तो कृष्ट है बन जाएगा, क्योंकि जो तय था हमारा उस तय के स्थान पर ट हो गया इष्टत्व संधि के कारण। समझ गए बात को? और भी बनते हैं, जैसे तत् धन टीका है तो तट टीका बनता है, इस तरह से। इश धन तय है तो इष्ट बनता है, इष्ट है। इसी तरह कृष धन तय है तो कृष्ट बनेगा, सिंपल है। चलें आगे। अब उदाहरण आपको एक एक बता रहा हूं मैं आपको, सारे उदाहरण आप अच्छे से देखते रहना, बार बार देखना, इनका अभ्यास करना, तो आपको समझ में आते रहेंगे। अब देखो एक धातु है हमारी गम, एकदम अच्छी सी मैं आपको धातु बता रहा हूं जो कि आपके लिए मोस्ट रहेंगी। अब गम धातु में आपको लगाना है तो इसमें आपको विशेष ध्यान में रखना है, जब भी आप गम में लगाओगे तो मैं हट जाएगा आपका और डायरेक्ट आपको जोड़ना है तय है, इस तरह से। ये आप अभ्यास करोगे धातु का, एक दो बार देखोगे सुनोगे तो आपको समझ में आएगी इस बात। वैसे सारे नियम बताएंगे तो आपको भी समझ में नहीं आएंगे और हमारे पास भी इतना समय नहीं है, आपके पास भी समय नहीं है भाई। मैं बता सकता हूँ लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, लेकिन आपको दिक्कत आएगी क्योंकि आपको समझ में नहीं आएगा अभी, ठीक है। तो गम में लगाओगे तो गतः बनेगा यानी गया, समझ गए। ऐसे हमारे सामने एक धातु है चल। अब चल धातु में लगाओगे तो बनेगा चली और तय है जोड़ दो, चली तय है, ठीक है। अब एक धातु है ज्ञा, ज्ञा में सिंपल लगाना है तो बन जाएगा ज्ञा और तय है, ज्ञात है, ठीक है। अब एक धातु विशेष है, अपवाद के रूप में मानो या विशेष मानो, कैसे भी मानो, दा धातु में हमें लगाना है। किस में लगाना है? दा धातु में। अब दा धातु में लगाओगे तो कैसे बनेगा? दा में जब भी आप तय प्रत्यय लगाओगे तो दा के स्थान पर दद आदेश हो जाएगा, ठीक है। अब दद हो गया, इधर आपका तय हो गया, बात समझ रहे हैं? तो इस द की जगह तय हो जाएगा तो बन जाएगा आपका दत्त है, इस तरह से बन जाएगा दत्त है, ठीक है, दत्त है बनेगा।
क्लियर है? ऐसे आप और भी धातु समझ सकते हैं। जैसे मान लो कि हमारी धातु है पा, पा यानी पीना होता है। अब पा में लगाओगे तो आपका बनेगा पी, मैं आ की जगह ई हो जाएगा, पीत है यानी पी लिया है, ठीक है, पीत है। पठ है तो पठ में तो आपको हमने बता ही दिया, पठी तह बनेगा, पढ़ लिया, पठी तह है, ठीक है। अब एक धातु है श्रु, श्रु यानी सुनना होता है, तो इसमें लगाओगे तो बनेगा श्रुत है यानी सुन लिया, श्रुतः यानी सुन लिया। अब एक धातु और है जो कि मोस्ट है और लास्ट धातु मैं बता रहा हूं आपको, बस उसकी उसको समझ लेना है आपको। उसके बाद में इनमें से आपके कोई भी यदि सवाल आता है तो जरूर मिल जाएगा। त्यज धातु एक त्यज, त्यज यानी छोड़ना या त्याग करना, इसमें आपको लगाना है त प्रत्यय। अब देखो यहाँ पर क्या होगा, ये आपका क्या हट ही जाता है। अब ये जय आप दिख रहा है, इस जय को हम क्या में बदल देते हैं, तब आपका इस तरह से रूप बनता है, त्यक्त है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ये परिवर्तन है कुछ जो कि बदलाव होता है इनमें जब हम इसमें प्रत्यय इत्यादि जोड़ते हैं तब। तो ये आपको ध्यान में रखने होंगे, इनका अभ्यास करना होगा, बार बार देखते रहोगे तो ये सब आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो हम समझते हैं कि आपको ये प्रत्यय आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो ये हमने इक्ता प्रत्यय आपको बताया। इक्ता प्रत्यय के अंदर आपको ध्यान में रखना है कि इसमें से ता प्रत्यय बचेगा, भूतकाल के अर्थ में यह होता है और इससे बनने वाले शब्द तीनों ही लिंगों में चलते हैं, ठीक है। किस तरह से बनाने हैं मैंने आपको कुछ उदाहरण बताए, इनको आप देख लेना, इनको समझ लेना, दिमाग में बैठा लेना, निश्चित रूप से आपका सवाल सही हो जाएगा, गलत नहीं होगा बिल्कुल, ठीक है। विश्वास रखें, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। चलिए अगला प्रत्यय समझते हैं। इस प्रत्यय में यदि कोई भी आपको डाउट है, कोई भी आपके लिए परेशानी है, तो आप हमें कमेंट में सवाल कर सकते हैं, ठीक है। देखिए अगला हमारा प्रत्यय रहेगा इक्त्वा। इक्त्वा प्रत्यय है। अब इसको भी समझते हैं इक्त्वा प्रत्यय को। इक्त्वा प्रत्यय में सबसे पहले देखते हैं कि इसमें कौन-कौन सी बातें हैं जो महत्वपूर्ण हैं, जो हमें याद रखनी होंगी, ठीक है, जो सामान्य जनरल बातें होती हैं। तो आपको ध्यान में रखना है कि इस प्रत्यय के अंदर से आपका के हट जाता है, केवल त्वा शेष रहता है, इसमें केवल त्वा शेष रहेगा। एक बात तो ये ध्यान में रखनी है, इसमें क्या रहेगा शेष, त्वा, यानी कि के हट जाएगा, त्वा शेष रहेगा। अब दूसरा है कि ये किस अर्थ में होगा, ठीक है, तो इसके लिए आपको समझना है, ये होता है क्रियावाचक धातु से। किससे होता है? क्रियावाचक धातु से। क्रियावाचक धातु से यह प्रत्यय होता है। किससे होता है बच्चों? क्रियावाचक धातु से यह प्रत्यय होता है। या फिर आप समझ लो कि पूर्वकालिक क्रियावाचक धातु से, या फिर आप ऐसे समझ सकते हो पूर्वकालिक पूर्वकालिक क्रियावाचक धातु से, ठीक है। अब पूर्वकालिक का क्या मतलब है या क्रियावाचक का क्या मतलब है, इसको मैं एक उदाहरण से समझाता हूं जिससे एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। चलो मैं इसको और सरल तरीका से बताता हूं कि जो त्वा प्रत्यय है वो क्रियावाचक आपकी धातु में किस तरह से होता है। तो क्रियावाचक का यहाँ मतलब है कि कर्ता यदि, ठीक है, कर्ता यदि दो क्रिया एक साथ करता हो, जैसे मान लो कि कोई भी कर्ता है, जैसे हमने एक कर्ता लिया राम, ठीक है, ये राम है। अब मान लो कोई भी कर्ता जब दो क्रिया एक साथ करता हो तो उसमें जो क्रिया पहले हो रही हो उसको क्रियावाचक धातु कहते हैं, क्रियावाचक धातु कहेंगे उसको। उसी में त्वा प्रत्यय लगेगा, उसी क्रियावाचक में त्वा प्रत्यय लगेगा जो धातु पहले समाप्त हो रही है उसमें लगेगा। बात समझ रहे हैं कि नहीं? इस तरह से आपको ध्यान में रखना है। जैसे हमने एक उदाहरण दिया कि राम पढ़ कर के जाता है। देखो राम, दो क्रिया यहां पर, एक तो है पढ़ना, ठीक है, और एक है जाना। यहां पर देखो कर्ता तो एक है बच्चों, अच्छे से समझना इस बात को, कर्ता तो एक है राम, ठीक है, और यहां पर राम दो काम कर रहा है एक साथ, यानी कि एक तो पढ़ना एक क्रिया हो रही है उसकी, और एक जाना दूसरी क्रिया हो रही है, दो काम एक साथ हो रहे हैं। हमने कहा कि जो क्रिया पहले समाप्त हो रही है, जो क्रिया पहले हो रही है, उसमें आपको त्वा प्रत्यय लगा देना है। कौन सा प्रत्यय? त्वा प्रत्यय लगा देना है वही जो के पहले हो रही है। तो इसमें हमने वाक्य बोला कि राम पढ़ कर के जाता है, तो बताइए इसमें फटाफट कि पहले कौन सी क्रिया हो रही है? पढ़ना, पढ़ कर के फिर जाता है। भाई पहले पढ़ाई करता है उसके बाद ही तो जाता है, ऐसे तो नहीं कि भाई जाता है पहले फिर बाद में पढ़ाई करता है, ऐसा नहीं है, पढ़ कर के जाता है। हमने कहा कि राम खा कर के आता है, तो पहले खाता है फिर आता है, तो जो काम पहले हो रहा है उसमें लगाना है त्वा प्रत्यय। तो यहां पर पठ धातु में आपको त्वा लगाना होगा, तो आपको लिखना होगा राम है पठित्वा गच्छति, राम है पठित्वा गच्छति। इस तरह से हम त्वा प्रत्यय का प्रयोग करते हैं। दूसरी बात आपको ध्यान में रखनी है कि जो त्वा प्रत्यय है ये आपका कर के अर्थ में होता है। किस अर्थ में होता है? कर के अर्थ में। किस अर्थ में होगा? कर के अर्थ में। कैसे? जैसे कि पढ़ करके, जा करके, खा करके, ले करके, सो करके, नहा करके, इस अर्थ में होगा ये। और किस धातु में होगा हमने बता दिया, जब दो क्रिया होंगी, पहले जो समाप्त हो रही है यानी कि पहले जो क्रिया हो रही है उसमें आपको त्वा लगाना है। अब मैं आपको कुछ धातु बता रहा हूं। अब यहां पर एक फायदा है कि इसमें कोई आपके गुण वगैरह का काम नहीं होगा, यानी परिवर्तन कम होगा। लेकिन 80 परसेंट वाला आपको फंडा याद रखना है, ठीक है। मूल धातु में ई तो जुड़ेगा ही, मूल धातु में ई तो जुड़ेगा ही 80 परसेंट में, और बाकी में कुछ विशेष रहते हैं तो उनमें विशेष काम होते हैं। चलो मैं अब धातु बता रहा हूं, धातु में आपको त्वा प्रत्यय लगा के बताता हूं कि किस तरह से यह प्रत्यय लगता है। तो देखिए सबसे सरल धातु में लेता हूं मैं पठ धातु। इस पठ धातु में हम जोड़ते हैं एक त्वा प्रत्यय। एक त्वा प्रत्यय जोड़ा तो हमने कहा कि 80 परसेंट का नियम ध्यान रखना है, तो आपको बनाना है पठी और फिर जोड़ना है त्वा, क्योंकि इसमें त्वा शेष रहता है, बन जाएगा पठित्वा। अर्थ हो जाएगा पढ़ करके, पठित्वा यानी पढ़ करके बन गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आपसे एग्जाम में पूछ लें कि पठ धन त्वा बराबर क्या होगा, एक तो ऐसे सवाल पूछा जा सकता है। दूसरा पूछा जा सकता है कि पठित्वा इत्यत्र के प्रत्ययः, पठित्वा यहाँ पर कौन सा प्रत्यय है, या फिर पूछा जा सकता है पठित्वा यहाँ पर धातु और प्रत्यय दोनों बताइए। इसको कहते हैं प्रकृति प्रत्यय विभाग करो, प्रकृति और प्रत्यय दोनों अलग अलग बताने होते हैं। यानी पठित्वा में आपको धातु अलग करनी होगी और प्रत्यय अलग करना होगा। तो आप इस तरह से बता दोगे कि पठ तो धातु हो जाएगी और आपका इक्त्वा जो है वो प्रत्यय हो जाएगा, इनको अलग अलग बता देना है तो आपका प्रकृति प्रत्यय हो जाता है। इस तरह से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो हम साथ साथ में ये भी बता रहे हैं कि कैसे सवाल पूछे जा सकते हैं। अब मैं अगली धातु बताता हूं किस तरह से लगाना है। जैसे हमारी एक गम धातु है, गम यानी जाना होता है। अब इस गम धातु में आपको लगाना है तो हम पहले ही बता चुके हैं कि भाई गम में जब भी आप लगाओगे तो इसमें आपने इक्ता प्रत्यय लगाया तो मैं को हटा देना है, ठीक है। तो यहां भी आपको वही काम करना है, मैं को हटा देना है और आप जोड़ोगे गत्वा जा करके, गत्वा जा करके, ठीक है। इस तरह से बन जाएगा आपका। गम में से मैं हटाना है और बाकी त्वा जोड़ देना है, बन गया। इसी तरीका से आप लिखोगे, यहाँ पर देखिए बताता हूं मैं धातु हस, हस धातु में लगाइए, हस धातु में लगाना है पट की तरह हसित्वा, बन गया हसित्वा। अब देखो क्री धातु है, क्रिया ने करना, तो क्री में लगा दो भाई, कुछ नहीं करना है, यूं कि तो जोड़ देना है कृत्वा, यानी करके अर्थ होता है। जैसे हमने कहा कि राम गृह कार्यम कृत्वा बा आपणम गच्छति, बाजार को जाता है, ठीक है। राम गृह कार्य करके बाजार जाता है, इस तरह से आप वाक्य बना सकते हैं। और भी धातु बताता हूं, चलिए आपको मोस्ट मोस्ट धातु मैं बता रहा हूं। एक धातु है अर्च, अर्च यानी पूजा करना होता है बच्चों, क्या है अर्च। इसमें लगाओगे तो बन जाएगा अर्चित्वा, अर्चित्वा यानी पूजा करके, ठीक है। जैसे गणेश अर्चयित्वा विद्यालयम गच्छति, पूजा करके विद्यालय जाता है, ठीक है। एक धातु आपकी भू, तो भू में तो आपको कोई परिवर्तन करना ही नहीं है, डायरेक्ट भू में त्वा जोड़ोगे तो भूत्वा बन जाएगा इस तरह से, ठीक है। इस तरह से आप आगे देखिए ज्ञा धातु है, ज्ञा यानी जानना, तो बन जाएगा ज्ञात्वा यानी जान करके, ज्ञात्वा बन गया। इसी तरह लिख धातु है, तो लिख धातु में आपको वही नियम लगाना है अस्सी परसेंट वाला, लिखी, लिखित्वा, लिख करके हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह आप पी, पा धातु है तो पा में आपको हमने पहले बताया था कि पा में जो है उसको आपको ई करना है, तो पी और बना लोगे त्वा, पी त्वा, यानी पी करके अर्थ निकलेगा, पी त्वा यानी पी करके अर्थ निकलेगा। अब एक लास्ट धातु और बता रहा हूं मैं, देखो एक धातु है त्यज, मैंने आपको अभी इसमें ता प्रत्यय लगा के अभी बताया था, अब मैं आपको त्वा प्रत्यय लगा के बता रहा हूं। तो वहां पर मैंने आपको त्यक्त है बताया था, तो यहां पर आपको बना, बनाना होगा त्यक्त्वा। देखो जो जय है इस जय को आपको क्या कर देना है, सिंपल त्यक्त्वा, इस तरह से बन जाएगा, त्याग करके, छोड़ करके, ऐसा अर्थ निकलता है इसका, ठीक है। समझ में आ रहा है, क्लियर है। एक नी धातु और बता देता हूं, चलिए नी, नी यानी ले जाना होता है, तो इसमें सिंपल है नीत्वा यानी ले जा करके, इस तरह से बन जाता है। तो देखिए आपको समझ में आ गए होंगे, इसमें मैंने सात आठ उदाहरण बताए आपको, इन्हीं में से आपका मतलब प्रश्न आ जाएगा, बोर्ड के पेपर में इनमें से मिल जाएगा आपको निश्चित, ठीक है। लेकिन ये याद रहने चाहिए, मेन बात है कि ये आपको याद रहने चाहिए। तो जो बातें हम बता रहे हैं प्रत्यय से रिलेटेड वो आपको ध्यान में रखनी है कि एक तो ये कि इसमें त्वा शेष रहता है, ठीक है। अब दूसरा कि इससे जो बनने वाले शब्द हैं उनका रूप नहीं चलता तीनों लिंगों में अलग अलग, क्योंकि ये आपका क्या कहलाता है, ये आपका अव्यय कहलाता है, इसका रूप नहीं चलेगा, तो टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, रूप वाली बात खत्म हो गई। इसमें हमने आपको बताया कि जब कर्ता दो क्रिया एक साथ करता हो तो जो पहले हो रही है उसमें आपको तो प्रत्यय लगाना होता है, एक बात ये आपको समझा दी हमने, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो मेन मेन बातें थी वो आपको हमने बता दी, और इसमें जो मेन धातु थी आपकी उनमें कैसे आपको प्रत्यय लगाना है वो आपको हमने समझा दिया है। तो इस तरह से बच्चों आपने दो प्रत्यय समझ लिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी। अब देखो अगला प्रत्यय चलते हैं, अगले प्रत्यय को समझते हैं। अगला जो प्रत्यय है आपका वो त्वा प्रत्यय से ही रिलेटेड है, इसी से जुड़ा हुआ है। चलिए प्रत्यय का नाम है ल्यप प्रत्यय। क्या है? ल्यप। ल्यप प्रत्यय को समझते हैं कि इसमें क्या विशेष है, क्या बातें इसमें ध्यान रखनी है हमें, उसके बाद में आपको उदाहरण बताऊंगा मैं। देखो ल्यप प्रत्यय और त्वा प्रत्यय में काफी समानता है। तो सबसे पहले तो हम समझते हैं इसमें क्या विशेष है। देखो विशेष में तो आपको ध्यान में रखना है, जैसे हमने पहले कहा था कि त्वा जो होता है वो कर के अर्थ में होता है, तो आपको ध्यान में रखना है कि ल्यप प्रत्यय भी कर के अर्थ में ही होता है, कर के अर्थ में ही होता है।
सेम हो गई बात, ठीक है। और ल्यप प्रत्यय के अंदर आपका बचेगा केवल ये, यानी कि ले हट जाएगा और पे हट जाएगा। देखो इसमें से आपका ले भी चला गया, पे भी चला गया, केवल ये बचेगा। क्या शेष रहेगा? यह शेष रहता है इसमें, यह शेष रहता है, ये आपको ध्यान में रखना है, केवल यह शेष रहेगा। और इसके बाद में है कि इससे बनने वाले जो शब्द हैं वो अव्यय होंगे, यानी कि इनका रूप नहीं चलेगा। समझ रहे बात को? रूप नहीं चलेगा आपको, तो वो भी आपके लिए फायदेमंद बात है। अब इसमें जो विशेष बात है, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है, वो मैं आप बता रहा हूं आपको कि जो आपका ल्यप प्रत्यय है वो कहां पर होगा। अब जो बातें हमने बताई है कर के अर्थ में अव्यय बनना, ये तो आपके त्वा प्रत्यय में भी थी, कर के अर्थ में त्वा प्रत्यय होता है और ल्यप प्रत्यय भी आपके कर के अर्थ में होता है, तो दोनों में अंतर है। वो क्या अंतर है वो समझ लिया। जो ल्यप प्रत्यय होगा वो ल्यप प्रत्यय तभी होगा जब किसी भी धातु से पहले उपसर्ग जुड़ा हुआ हो। किसी भी धातु से पहले यदि उपसर्ग जुड़ा हुआ है तभी आप ल्यप प्रत्यय कर सकते हो, नहीं तो आपको त्वा प्रत्यय करना होगा। ये बात आपको समझ लेनी है। क्लियर है बात आपकी? जैसे मान लो हमने यहां पर लगा दिया उपसर्ग। अब उपसर्ग में मैं उपसर्ग लिख देता हूं एक बार। देखिए यहां पर पट धातु मैंने लिखी और मैं यहां पर पट धातु से पहले एक सम उपसर्ग लिख रहा हूं, सम, ठीक है। सम उपसर्ग हो गया, पट धातु हो गई और यहां पर हमने ल्यप प्रत्यय लगा दिया, ठीक है। अब मैं नीचे पट धातु लिख रहा हूं और पट धातु से पहले कोई भी उपसर्ग नहीं है, तो अब मैं यहां पर जो प्रत्यय करूंगा वो प्रत्यय मैं यहां पर ल्यप नहीं कर सकता। समझ रहे हो बात को? यहां पर ल्यप प्रत्यय नहीं हो सकता। ये मैं दो कंडीशन आपको एक साथ बता रहा हूं जिससे आपको क्लियर हो जाए कि ल्यप कहां होगा और त्वा कहां होगा। अब यहां पर आपको त्वा करना होगा। देखिए ये बात आप अच्छे से समझ जाना क्योंकि ये बहुत ही काम की चीज है। यानी ल्यप प्रत्यय तो तब होगा जब धातु से पहले उपसर्ग जुड़ा हो, और यदि धातु से पहले उपसर्ग नहीं है और करके अर्थ निकल रहा है, यह भी ध्यान रखना कंडीशन, करके अर्थ निकल रहा है और धातु से पहले उपसर्ग नहीं है तो वहां पर आपको त्वा प्रत्यय ही लगाना होगा। ये आपके लिए एकदम ट्रिक मान लो इसको आप, एकदम अच्छा सा तरीका है ये, किस तरह से आपको ध्यान में रखना है। समझ गए बात को? ये हमने एक शॉर्ट तरीका आपको बताया है, तो आशा करते हैं आपको समझ में आ गया हो कि ल्यप कहां करना है और त्वा कहां करना है। तो इसका मतलब हुआ कि जहां जहां पर ल्यप प्रत्यय होगा वहां सब जगह आपको धातु से पहले क्या मिलेगा, उपसर्ग मिलेगा निश्चित रूपेण, उसी से आप पहचान कर लोगे। चलिए उदाहरण बताता हूं मैं आपको कैसे बनते हैं। देखिए हम लिख रहे हैं सबसे पहले उपसर्ग, क्योंकि उपसर्ग होना कंपलसरी है। उपसर्ग के बाद में हमने लिखी धातु, अर्च धातु लिख दी।
ठीक है, अर्च धातु के बाद में हमने लिखा प्रत्यय। अब इस तरह से कंडीशन आएगी, आपको समझ लेना है। यानी कि धातु तो हमारी कौन सी है इसमें, धातु तो हमारे पास अर्च है, ठीक है, प्रत्यय हमारा ल्यप है, लेकिन अर्च से पहले सम लगा हुआ है, इसीलिए हमने यहां पर ल्यप प्रत्यय किया। यदि सम नहीं होता, केवल अर्च होता, तो यहां ल्यप नहीं होता, त्वा प्रत्यय होता। ये बात आप समझ रहे होंगे। अब देखो क्या बनेगा, सम अर्च बन जाएगा, सम अर्च, सम हम यों की तो ही जोड़ देंगे, ठीक है, सम बन जाएगा, क्योंकि मैं हलंत है तो ए मिल जाएगा, और ये च आपका इस तरह से मिल जाएगा, समर्च, क्योंकि ल्यप में से यह बचता है तो समर्च बन जाएगा, समर्च। क्लियर है? समर्च कैसे बना? पूजा करके अर्थ होता है, अच्छे से पूजा करके। अब देखो आगे बता रहा हूं मैं, सम हमने उपसर्ग लगाया और हमारे पास भू धातु है और इसमें हमने ल्यप जोड़ा, तो क्या बनेगा बताइए? इसका बन जाएगा बच्चों समभूय। क्या बन जाएगा? समभूय। क्लियर है? और भी उदाहरण बता रहा हूं मैं आपको, सात आठ उदाहरण बताऊंगा इसमें मोस्ट मोस्ट, जो कि आपके एग्जाम में आ जाएंगे। अगला उदाहरण बताता हूं मैं, देखिए उप उपसर्ग है हमारा, क्या है? उप। उसके बाद में धातु है हमारी क्री, उप के बाद में क्री धातु है और ल्यप आपने किया तो बनेगा उपकृत्य। इसमें आपको थोड़ी बात ध्यान रखनी है, इसमें उपकृत्य बनेगा, यानी कि इसमें आपको ते आगम में लाना है, यानी ते का आगम करना होगा। उपकृत्य, इस तरह से आपको रूप बनाना होगा। ये आपके लिए विशेष मानो, इसको ध्यान में रखना है। उपकृत्य बनेगा, ठीक है, उपकृत्य। तो यहां पर आपको ते का आगम करना होगा, ये बात आपको समझ लेनी है। इसी तरह आगे बता रहा हूं मैं, जैसे कि हमने लिखा यहां पर आ, यानी कि आंग उपसर्ग लिखा, आंग उपसर्ग में हमने जोड़ी गम धातु और लगा दिया इसमें प्रत्यय आपका ल्यप, तो बताओ क्या बनेगा? इसमें भी आपको तय करना होगा, आगत्य, आगत्य बनेगा। इसमें भी क्या बनेगा? आगत्य। यहां भी आपको तय का आगम करना है। ये कुछ उदाहरण हैं जो कि आपको विशेष मानते हुए ध्यान में रखने होंगे, तभी जाकर के आपको बात समझ में आएगी। अब ये दो चार बार सुनोगे पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएंगे, ठीक है। नियम के चक्कर में अभी मत पढ़ो, बाद में नियम बता देंगे आपको, डिटेल से पढ़ लेना, लेकिन अभी नहीं पढ़ना है क्योंकि अभी चक्कर पड़ जाएगा, अभी आपको नुकसान होगा इस चीज़ का, क्योंकि आपके पास समय बहुत ही मतलब लिमिटेड है, बहुत कम समय है, ठीक है। इसलिए आगे देखिए उदाहरण में और बता रहा हूं आपको एक दो। जैसे हमने लिखा यहाँ पर वी उपसर्ग और धातु है हमारे पास हस और प्रत्यय आपका चल ही रहा है ल्यप, तो इसमें हम बनाएंगे वी हस्य, कुछ नहीं किया है, यों की तो ही जोड़ दिया, विहस्य, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे हमने लिखा आंग उपसर्ग, आंग में से केवल आ बचेगा और इधर हमारी धातु है नी और ल्यप लगाया हमने इधर, ठीक है, ल्यप लगा दिया। देखो ये नी धातु है हमारी, अब ल्यप जोड़ते ही हमारा बन जाएगा इसमें आ नी ये, आ नी ये, ठीक है, आ नी ये बन गया। ऐसे ही मान लो हमारी ज्ञा धातु है और वी उपसर्ग है, वी उपसर्ग है और ज्ञा धातु है, ठीक है, और ल्यप प्रत्यय है, तो बताइए क्या बनेगा। सिंपल है, एकदम आसान है। वी और ज्ञा आप यूं की तो लिखेंगे और इधर ल्यप में से केवल ये बचेगा तो ये जोड़ दीजिए, विज्ञाय बन गया, विज्ञाय। कितना आसान है, ठीक है। चलिए एक लास्ट और बता देता हूं। वी उपसर्ग है और लिख धातु है हमारे पास, और इधर आपका ल्यप प्रत्यय है, और ल्यप प्रत्यय में से आपको पता है कि केवल यह बचता है। अब बताइए फटाफट क्या बनेगा। तो वी को यों की तो जोड़ना है, लिख को यों की तो ही रखना है, क्योंकि खे आधा है, इस आधे खे में यह जोड़ देना है, बन जाएगा वी लिखे। क्या बन जाएगा? वी लिखे, वी लिखे। इस तरह से आप बहुत सारे उदाहरण बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मोस्टली आपको जो हमने तरीका बताया वो ये है कि ल्यप प्रत्यय तभी आप करोगे जब धातु से पहले उपसर्ग जुड़ा हुआ हो, नहीं तो आपको त्वा प्रत्यय करना होगा। यदि धातु से पहले उपसर्ग नहीं है और करके अर्थ निकल रहा है तो आपको त्वा प्रत्यय लगाना होगा, और धातु से पहले उपसर्ग लगा हुआ है तो आपको ल्यप प्रत्यय करना होगा। ये एक छोटा सा अंतर है दोनों में। तो आशा करते हैं आपको बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। अब इससे सरल और क्या बताएं आपको, बताइए भाई, बहुत ही आसान तरीका से मैं समझा रहा हूं आपको, जैसे कि आपको यहां पर हमने उदाहरण से बताया है। अब सवाल आता है कि भाई इनमें से सवाल किस तरह से पूछा जाएगा, तो इसमें आपसे दो तीन तरह से सवाल पूछ सकते हैं। एक तो सवाल पूछ सकते हैं, जैसे मान लो आपके सामने लिखा हुआ है यहाँ पर देखो वी, ज्ञा और ल्यप बराबर क्या बनेगा, ऐसे सवाल पूछ सकते हैं, ठीक है, विज्ञाय बनेगा। दूसरा सवाल पूछ सकते हैं कि विज्ञाय का प्रकृति प्रत्यय बताओ, यानी कि इसमें अलग अलग करो आप धातु को, उपसर्ग को और प्रत्यय को, इस तरह से भी पूछ सकते हैं। किस अर्थ में होता है यह प्रत्यय, क्या शेष रहता है, ये सब प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको ये प्रत्यय अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम लास्ट और चौथा प्रत्यय समझते हैं, उसके साथ आपका जो प्रत्यय का टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब जो हम प्रत्यय पढ़ने वाले हैं वो है हमारा तुमुन प्रत्यय, ठीक है, तुमुन। देखिए तुमुन प्रत्यय हम समझ रहे हैं। अब देखो तुमुन प्रत्यय में क्या विशेष है, कौन कौन सी बातें इसमें हमें ध्यान रखनी है उसको हम समझते हैं। देखिए सबसे पहले तो इसमें ध्यान रखना है आपको कि तुमुन प्रत्यय के अंदर तुम शेष रहता है। क्या शेष रहता है? तुम, यानी कि पूरे प्रत्यय में से तुम बचेगा। आपको किसी भी धातु में तुम की ध्वनि दिखाई देगी, यही एक ट्रिक है। तुम की ध्वनि से आप पहचान कर लेना, फटाफट पता लगा सकते हो कि इस धातु में तुमुन प्रत्यय लगा हुआ है।
जैसे खादितुम, हसितुम, पठितुम, ऐसे आपको मिलेंगे, तुम तुम की ध्वनि मिलेगी, समझ रहे हो ना। चिंतितुम, जीवितुम, त्यक्तुम, धावितुम, नेतुम, दृष्टुम, पठितुम, हसितुम, एषितुम, अर्चितुम, विकसितुम, इस तरह से आपको तुम तुम की ध्वनि दिखाई देगी, तो समझ लेना इसमें आपका तुमन प्रत्यय है। दूसरी बात, इसमें जो शब्द बनेंगे वो अव्यय होंगे सबके सब, यानी कि इसका रूप नहीं चलेगा, ये बात आपको ध्यान में रख लेनी है। इसके अलावा जो प्रत्यय होगा वो होगा के लिए अर्थ में। किसमें होगा? के लिए अर्थ में होगा, के लिए अर्थ में, ये भी आपको ध्यान में रखना है। यहां से भी प्रश्न छोटे छोटे बन जाते हैं, यानी कि तुमन प्रत्यय होगा के लिए अर्थ में, जैसे पठी तुम पढ़ने के लिए, अर्ची तुम अर्चना करने के लिए या पूजा करने के लिए, चिंतितुम चिंता के लिए, ठीक है, जीवितुम जीवित रहने के लिए या जीने के लिए, त्यक्तुम त्याग करने के लिए, धावी तुम दौड़ने के लिए, ऐसे अर्थ निकलेगा। के लिए, के लिए अर्थ निकलेगा। इसमें क्या अर्थ निकलेगा? के लिए। इस तरह से आपको इसमें बनाना होता है। अब हम चलते हैं आगे। तो ये तो हो गई सामान्य सी बात इस प्रत्यय से रिलेटेड, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं कि किस तरह से इस प्रत्यय को हम धातु में जोड़ते हैं और धातु में आपको किस तरह से दिखाई देगा। तो सिंपल है, हमने आपको बता दिया, ट्रिक बता दी कि तुम दिखाई देगा और आपको रूप चलाने नहीं है, इसलिए दिक्कत नहीं है, आपको केवल एक ही बात ध्यान रखनी है, तुम दिखाई देगा तुम। और 80% का जो हमने फंडा बताया वो आपको ध्यान रख, रखना ही है, मूल धातु में ई जोड़ना है, ठीक है। जैसे सबसे पहले मैं आपको पट धातु ही ले लेता हूं जो कि सबसे सरल मानी जाती है। अब पट धातु में हम तुमन लगा रहे हैं, ठीक है। अब तुमन में क्या शेष रहता है भाई? तुम शेष रहता है। हम पट धातु में मूल धातु में ई जोड़ेंगे, जैसे कि हम बहुत देर से बता ही रहे हैं, पठी तुम बन जाएगा पठी तुम, इस तरह से ध्वनि आएगी पठी तुम, पठी तुम, समझ गए, पठी तुम। ऐसे आपकी धातु है अर्च, अर्च धातु है, अर्च यानी पूजा करना होता है, तो यहां पर बनेगा अर्ची। हमने पहले बताया कि ई लगाना है, अर्ची, और तुम जोड़ना है, अर्चितम। एकदम आसान है कि नहीं? अर्चितम बन गया। ऐसे आपको लिखना है कूज यानी कूजना, कूज धातु एक, तो इसमें भी सिंपल है, कूज से कूजी बना लो, कूजी तुम, कूजी तुम बन गया। इसी तरह धातु है खाद। अब देखो खाद से वही सिंपल 80% का फंडा याद रखना है और लिखना है खादी और लिखना है तुम, बन जाएगा खादी तुम। कितना आसान है, कितने अच्छे से बन रहा है, देखो एकदम मजा आ रहा है आपको। पठितुम, अर्चितुम, कूजितुम, खादितुम, आसानी से बन रहे हैं कि नहीं? ठीक है, चलिए और भी उदाहरण बताता हूं मैं आपको, सब बन जाएंगे, बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। लिखिए धातु चिंत, अब हमारे सामने चिंत धातु है। अब चिंत धातु में लगाओगे तो बताओ चिंती बनाएगा, चिंती, तो यहाँ लिखोगे चिंती और फिर जोड़ोगे तुम, चिंती तुम, ठीक है, चिंती तुम, इस तरह से आपको बनाना होगा। अगली धातु हमारी इसमें त्यज, इसमें आपको विशेष ध्यान रखना है, त्यज धातु है। मैं आपको त्यक्त बता चुका हूं, त्यक्त्वा बता चुका हूं, तो यहां पर भी आपको सेम कंडीशन याद रखनी है। जय के स्थान पर क्या करना होगा आपको, तो यहां पर त्यक तुम, इस तरह से ध्यान में रखना है। ये कुछ विशेष हैं तो आपको ध्यान में रख लेना है। इसमें त्यज में जय को क्या हो जाता है, बस ये ध्यान रखो आप। तो जैसे हमने इकता में बताया त्यक्त है, ठीक है, त्यक्त्वा, और यहां पर बता रहे हैं त्यक्तुम, त्याग करने के लिए, त्यक्तुम, ऐसा अर्थ निकलेगा। अब है हमारी धातु धाव, एकदम सिंपल है। धाव से आपको बनाना है वही धावी तुम, धावी तुम बन गया। इसी तरह हमारी धातु है नी। अब देखो नी धातु है, नी यानी ले जाना होता है। यहां पर आपको एक काम करना है छोटा सा, जो नी में ई दिख रहा है इसको गुण कर लेना और गुण करके ई का ए बना लेना और फिर लिख देना है ने और तुम, ने तुम, इस तरह से आपको बना लेना है, ने तुम बन जाएगा। ऐसे ही हस धातु होगा तो हसी तुम बन जाएगा, दृश का द्रष्टुम बन जाएगा, दृश का। अब चलिए बच्चों एक धातु और बता देता हूं जो कि मोस्ट है बहुत, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। दृश्य धातु हमारी, और दृश्य धातु में हम तुमन जोड़ रहे हैं, ठीक है। इसमें डायरेक्ट बता रहा हूं मैं कैसे इसका रूप बनेगा, क्या रूप बनेगा। यदि इसमें आपको आ, समझना है तो आप हमें कमेंट कर दीजिए, मैं डायरेक्ट बता रहा हूं। यदि दृश्य धातु में तुमुन आपसे पूछा जाता है, ठीक है, तो आपको लिखना होगा द्रष्टुम, ऐसे द्रष्टुम, ये हमें याद रखना होगा। ये अपवाद मानो या विशेष मानो, स्पेशल मान लो इसको, द्रष्टुम। देखो कैसे लिखा हुआ है ये, साफ लिख देता हूं मैं दोबारा से नीचे, इस तरह से लिख रहा है द्रष्टुम, इस तरह लिखा हुआ है, द्रष्टुम लिखा हुआ है, ठीक है, द्रष्टुम। तो ये आपका रूप बनेगा यदि दृश्य धातु में तुमुन जोड़ा जाएगा तो। अब आपसे पूछा जा सकता है सवाल कि दृश्य धन तुमुन बराबर क्या रूप होगा, एक सवाल तो ये बन सकता है। दूसरा बन सकता है कि द्रष्टुम इत्यत्र प्रकृति प्रत्ययम किम, प्रकृति प्रत्यय बताना है, यानी कि आपको प्रकृति प्रत्यय में धातु अलग बतानी होती है और प्रत्यय अलग बताना होता है। दूसरा पूछा जा सकता है कि द्रष्टुम का अर्थ क्या है या तुमुन प्रत्यय किस अर्थ में होता है, तुमुन प्रत्यय में क्या शेष रहता है, ये तमाम सारे प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। तो ऐसे करके मित्रों यहाँ पर हमारा प्रत्यय का टॉपिक पूरा हो जाता है। बहुत सारे हमारे स्टूडेंट्स का बार बार मैसेज आ रहा था कि सर हमें प्रत्यय करवाइए, प्रत्यय करवाइए। देखो बच्चों, हमारे पास बहुत कम समय है लेकिन काम हमारे पास बहुत ज़्यादा है। करें क्या, समय हमारे पास बहुत कम है।
फिर भी हम समय निकाल करके आपके लिए प्रयास कर रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, आपको हेल्प हो सके, आपकी सहायता हो सके, इसलिए हम रात रात भर जग कर के तैयारी कर रहे हैं आपके लिए, आपके लिए कोशिश कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं कि आप लोगों को फ़ायदा मिल सके। इसलिए हम आपसे एक बात कहना चाहेंगे कि एग्जाम देने के बाद में हमारे चैनल पे आकर के हमसे ज़रूर बात करें। एक बार कमेंट में आप ज़रूर बताना कि आपका पेपर कैसा हुआ, कितना स्कोर बन रहा है आपका। पेपर होने के तुरंत बाद में आपको आंसर की हम इसी चैनल पर डाल देंगे, एप्लीकेशन पर भी डाल देंगे, आप अपना आंसर मिला लोगे फटाफट, क्योंकि मैं की बना दूंगा आंसर, ठीक है। सभी आंसर आपको बता दूंगा, अच्छे से अपना पेपर मिला लेंगे सब, जैसे आप एग्जाम दोगे उसके तुरंत बाद में, ठीक है। तो ऐसे करके आप एग्जाम के बाद में ज़रूर हमसे मिलना, एक बार बात करना, बताना कमेंट करके कितने नंबर बन रहे हैं, कैसा पेपर हुआ, हमने जो बताया उसमें से आया कि नहीं आया, ये भी तो बताना आप, ठीक है। इसलिए हम, हमें पूरा विश्वास है कि हम जो कुछ आपको बता रहे हैं उसमें से बहुत कुछ आ जाएगा, सारा तो नहीं कह सकते लेकिन बहुत कुछ आ जाएगा, अस्सी परसेंट तक मैटर आपको मिल जाएगा। बात है कि आपको याद रहना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। इसलिए कोशिश करते रहना है। कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती, लहरों से डरने वालों की नौका पार नहीं होती। इसलिए कहते हैं कि कोशिशें इंसान को नाकाम कर सकती नहीं, मंजिलें ना भी मिली तो फासले घट जाते हैं, फासले घट जाते हैं। इसलिए कोशिश करते रहो, बरकरार लगातार कोशिश करते रहो। लास्ट में आप सबके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, अग्रिम बधाइयाँ कहना चाहेंगे कि खिलते रहो गुलाब की तरह, हर गम से रहो आज़ाद, दुखों का करना पड़े ना तुम्हें सामना, यही है हमारी शुभकामना, शुभकामना। जय हिंद, जय तु संस्कृतम, धन्यवाद। फिर मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। और भी कोई सवाल है आपका, कोई भी परेशानी है, कोई टॉपिक आपको समझ में नहीं आ रहा है तो फटाफट कमेंट कर दीजिए, बता दीजिए, क्योंकि एक दो दिन का समय और रहेगा, उसके बाद में हमारे पास भी समय नहीं रहेगा, आपके पास भी समय नहीं रहेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में। जय हिंद, जय तु भारतम, वंदे मातरम।